This is basically a tit for tat move. जो इंडिया और कनाडा के जो ताल्लुकात हैं वो बहुत तेज़ी से डिटीरियोरेट हो रहे हैं।
भारत ने कनाडा को उसी के अंदाज में जवाब दिया है। भारत में मौजूद कनाडाई राजनयिक को निष्कासित कर दिया गया।
भविष्यवाणी सुन लीजिए, खालिस्तान बनेगा तो कनाडा में ही बनेगा। और अल्टीमेटली जब आप टेररिज्म को सपोर्ट करते हो तो पाकिस्तान की हालत देख लीजिए, कनाडा की हालत भी एक दिन वही होगी।
कि जस्टिन ट्रूडो ने ये भी कहा कि मैं वेस्टर्न पार्टनर जो है हमारे उनसे भी बात कर रहा हूँ। सो इट मीन्स कि ये जो इशू है इंडिया का कि इंडिया कनाडा के अंदर आके इंडिया के लोगों ने एक वो जो हरदीप सिंह है उसको कत्ल किया है वैंकूवर के अंदर, तो इट मीन्स कि ये जो जी सेवन ममालिक हैं उन तक ये बात पहुंचा दी गई है। क्या अमेरिका कुछ करेगा, बरतानिया कुछ करेगा या कुछ करेंगे? मुझे नहीं लगता।
भारत ने कनाडा को उसी के अंदाज में जवाब दिया है। भारत में मौजूद कनाडाई राजनयिक को निष्कासित कर दिया गया। ये फैसला भारत सरकार की तरफ से तब लिया गया जब कनाडा ने भारत के खिलाफ गलत आरोप लगाते हुए भारतीय डिप्लोमेट को निष्कासित कर दिया था। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बयान जारी कर कहा है, भारत ने कनाडाई राजनयिक को निष्कासित कर दिया है। कनाडा के उच्चायुक्त को आज समन करके भारत सरकार के इस फैसले की जानकारी दे दी गई। यह फैसला हमारे आंतरिक मामलों में कनाडाई राजनयिकों के हस्तक्षेप और भारत विरोधी गतिविधियों में उनकी भागीदारी पर भारत सरकार की बढ़ती चिंता को दर्शाता है।
As of today and as a consequence, we've expelled a top Indian diplomat from Canada.
खैर, भारत के इस पलटवार से शायद अब कनाडा की बुद्धि खुल जाए। खालिस्तानी आतंकी के मरने पर वो जितना दुख मना रहे, देश की सुरक्षा पर इतना ध्यान दिया होता तो वहां पर खालिस्तानी हमले शायद कम हो जाते।
जो इंडिया और कनाडा के जो ताल्लुकात हैं वो बहुत तेज़ी से डिटीरियोरेट हो रहे हैं। अगर आपको याद हो जब प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो इंडिया में थे तो उस वक़्त भी इंडियन मीडिया ने बड़ी टफ लाइन ली हुई थी ट्रूडो के ऊपर। This is basically a tit for tat move. अब रात को कल कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर जस्टिन ट्रूडो ने ये कहा कि भाई हमारे पास एक ख़ास किस्म की एक एविडेंस है। कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर ने बात कहा, उन्होंने कहा जी कि हमारे पास ये एविडेंस है कि जो इंडियंस हैं वो इन्वॉल्व रहे हैं एक मर्डर में, कैनेडियन के मर्डर में, इंडियन अथॉरिटीज़। वहाँ से फिर चीज़ें जो हैं वो ख़राब होती गई। और फिर आज सुबह कनाडा इंडिया जो है उसने रिजेक्ट किया एलिगेशंस और उन्होंने कहा कि हमने कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर की जो पार्लियामेंट में स्पीच है उसको देखा है, उसको हम ये एलिगेशंस हैं इंडिया के ख़िलाफ़ और इंडिया जो है वो किसी किस्म की एक्ट ऑफ वायलेंस में इन्वॉल्व नहीं है और और ये जो प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने एलिगेशंस हैं हम रिजेक्ट करते हैं। इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, commitment to rule of law. Same ही ट्रूडो साहब वहाँ पे कह रहे थे कि that Canada is a democratic country, we have values, हम एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स और हम सॉवरेनिटी की वायलेशन जो है वो नहीं करेंगे। वो कहते हैं इंडियन कैनेडियन जो हैं उनका एक ऑब्वियसली एक मौक़िफ़ इस हवाले से ये है,
हाई कमिश्नर जो कनाडा के थे उन्हें पाँच दिन में भारत छोड़ने के लिए कहा है।
मैं समझता हूँ भारत का एक्शन बिल्कुल सही है और कनाडा की जो सरकार है जस्टिस ट्रूडो ट्रूडो के अंडर, उनका ये जो एलिगेशन है ये बिल्कुल गलत है, बेबुनियाद है। आप देखिए, जब वो जी ट्वेंटी की मीटिंग में यहाँ आए थे, प्रधानमंत्री ने उनसे मैटर टेकअप किया था और उनको कहा था कि ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन वो आपके वहाँ वायलेंस करते हैं, हमारे वहाँ के जो हमारी एम्बेसी का स्टाफ है, हमारी एम्बेसी पे वो करते हैं, कभी झंडा लगाते हैं, कभी कुछ करते हैं, तो इन और जस्टिन ट्रूडो को ये रियलाइज़ करना चाहिए कि वो किसका साथ दे रहे हैं, उन लोगों का जिनके हाथ में खून के धब्बे हैं। एक जहाज उन्होंने उड़ा दिया जिसमें सैकड़ों लोग, निर्दोष लोग मारे गए, ऐसे लोगों को आप साथ देते हो।
लेकिन आपको नहीं लगता कि कनाडा इतना ज़्यादा सपोर्ट खालिस्तानी एलिमेंट्स को दे रहा है कि कनाडा एक ब्रीडिंग ग्राउंड बन गया है खालिस्तानी एक्टिविटीज़ के लिए? एंटी इंडिया जो एक पूरी कैंपेन चल रही है उसमें कहीं ना कहीं हर बार जब आप देखेंगे तो कनाडा का एक की रोल हो रहा है।
उसका खमियाजा कनाडा खुद भुगतेगा। आप मेरी भविष्यवाणी सुन लीजिए, खालिस्तान बनेगा तो कनाडा में ही बनेगा। और अल्टीमेटली जब आप टेररिज्म को सपोर्ट करते हो तो पाकिस्तान की हालत देख लीजिए, कनाडा की हालत भी एक दिन वही होगी। तो भारत, ये जो टेररिस्ट वहाँ मारे जा रहे हैं उसमें भारत के स्टाफ का कोई रोल नहीं है। ये बेसिकली इंटर गैंग राइवलरी है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में बीच में। आपने देखा ये आए दिन कश्मीर में होता है, आए दिन पाकिस्तान में होता। टेररिस्टों को पनाह देंगे, सपोर्ट करेंगे, उनको प्रोटेक्शन देंगे भारत के खिलाफ, तो वो एक दूसरे को मारेंगे, वन अपमैनशिप होती है। तो इसमें ये जो एलिगेशन हमारे एम्बेसी स्टाफ पे लगाई है, ये बेबुनियाद है।
क्योंकि जस्टिन ट्रूडो की जो पार्टी है that is very close with Jagmeet Singh. मेरा ख्याल है अठारह उन्नीस परसेंट उनके वोट जो हैं वो हैं and is in alliance. And Jagmeet Singh जो है मैं उनको देख रहा था कि he was directly alleging Bharat के वज़ीर आज़म को कि हम जो है वो ये uh, हम we will go for him and all that. अब ये जो चीज़ें हैं uh, ये सेपरेटिज्म, एक्सट्रीमिज्म, इंडिया कनाडा को कह रहा है कि भाई आप इन्वॉल्व हैं सेपरेटिज्म में, एक्सट्रीमिज्म में, ठीक है जी। आ, लेकिन कैनेडियंस कहते हैं कि भाई ये जो आप अ, है ना हरदीप सिंह, ये आपने बंदा मारा है। इंडियंस ज़ाहिर बात है वो नहीं मानते इस चीज़ को, वो कहते हैं कि नहीं वी डिडंट डू दिस। लेकिन इंडिया बार बार कनाडा के ऊपर इस बात पे इल्ज़ाम लगाता है कि आप सेपरेटिज्म को सपोर्ट करते हैं। पहला जी सेवन कंट्री है जिसको इंडिया ये कह रहा है कि जस्टिन ट्रूडो ने ये भी कहा कि मैं वेस्टर्न पार्टनर जो है हमारे उनसे भी बात कर रहा हूँ। सो इट मीन्स कि ये जो इशू है इंडिया का कि इंडिया कनाडा के अंदर आके इंडिया के लोगों ने एक वो जो हरदीप सिंह है उसको कत्ल किया है वैंकूवर के अंदर, तो इट मीन्स कि ये जो जी सेवन ममालिक हैं उन तक ये बात पहुंचा दी गई है। क्या अमेरिका कुछ करेगा, बरतानिया कुछ करेगा या कुछ करेंगे? मुझे नहीं लगता।
खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह हत्याकांड में भारत की संलिप्तता का आरोप लगाते हुए कनाडा ने सोमवार को भारत के एक सीनियर डिप्लोमेट को निष्कासित करने का आदेश दिया था। कनाडा की इस कार्रवाई का जवाब देते हुए भारत ने भी कनाडा के एक सीनियर डिप्लोमेट को देश से निष्कासित कर दिया है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने भारत सरकार पर खालिस्तानी आतंकी को सिख नेता बताकर उनकी हत्या का आरोप लगाया। ट्रूडो ने सोमवार को संसद में कहा, भारत सरकार के एजेंट्स ने जून में कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया में सिख समुदाय के नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या कर दी थी। वहीं इस मामले में भारत के विदेश मंत्रालय ने कहा कि कनाडा के सभी आरोप बेतुके हैं। इस तरह के निराधार आरोप खालिस्तानी आतंकवादियों और चरमपंथियों से ध्यान हटाने की कोशिश है। आपको बता दें, हरदीप सिंह निज्जर को भारत की सुरक्षा एजेंसियों ने भगोड़ा और आतंकवादी घोषित कर रखा था। इसके अलावा भारतीय जांच एजेंसी की ओर से निज्जर पर 10 लाख रुपए का इनाम घोषित कर दिया था। जून 2020 में कनाडा के सिरे पर निज्जर की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।